मानवता के एक एक विचार को, मानवता के एक एक सिद्धांत को संजो कर, संभाल कर रखने की ज़रूरत है। और केवल रखने की ही ज़रूरत नहीं, बल्कि उनको संजो कर रखने, रखकर उसके बाद अपने जीवन पर घटित करने की ज़रूरत है, अपनों के जीवन पर घटित करने की ज़रूरत है, अपने आने वाली पीढ़ी के बच्चों के जीवन पर घटित करना बहुत ज़रूरी है। जब तक यह कार्य नहीं किया जाएगा, तब तक मानव सभ्यता का कल्याण कैसे हो सकता है? मानवता की कल्याण के लिए, मानव सभ्यता के प्रचार प्रसार एवं विकास के लिए, मानव सभ्यता की सुरक्षा एवं उसके संरक्षण के लिए ये सब कदम उठाना बहुत ज़रूरी है। अधिकांश लोग इस बात से कतराते हुए दिखते हैं। अधिकांश अधिकांश जिम्मेदार लोग और सामान्य लोग भी इन चीज़ों से कतराते दिखते हैं, पर कतराने से काम नहीं चलने वाला। अभी तक कतराते रहे, जिसका परिणाम आज दुनिया के सामने है, हम सबके सामने है। पूरी दुनिया में अशांति की समस्या फैली हुई है, पूरी दुनिया बेचैन है, परेशान है, चिंतित है। पर केवल चिंता से, परेशान होने से कुछ भी नहीं होगा। सच में यदि चिंतन करना है, चिंता करना है, तो उसके प्रयासों में संलग्न संलग्न हो जाना होगा। संलग्नता के बाद निरंतर तारतम्यता बनाए रखने की भी जरूरत होगी। जब निरंतर तारतम्यता बनी रहेगी, तभी परिणाम आने की संभावनाएँ बढ़ जाएँगी। और जब परिणाम आने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं, तो अंतरात्मा में लगाव बनता है, उत्साह बढ़ता है। और इसी उत्साह को तो मैं जन जन में बढ़ाना चाहता हूँ। जन जन को यही तो मार्ग दिखाना चाहता हूँ कि जो एक व्यक्ति सोचता है कि मैं तो अकेला हूँ, मेरे अकेले प्रयास से क्या होगा, पर उसे इस बात का आभास नहीं कि पूरी दुनिया के सभी लोग अगर यही सोचते रहें कि मैं तो अकेला हूँ, केवल मेरे प्रयास से क्या होगा, फिर तो कोई भी कार्य करना संभव नहीं होगा।
मानव सभ्यता के लिए हम सबको प्रयास करना होगा। नकारात्मकताओं की राहों से उलटकर वापस आकर सकारात्मकता की राहों पर आना होगा। प्रकृति के संरक्षण के बारे में चिंतन करना होगा, विचार विमर्श करना होगा और उस पर कदम उठाना होगा। जब ये सब होगा तभी मानव सभ्यता सुरक्षित, समन्वित, संतुलित एवं संरक्षित होगा। यही संरक्षित रूप जन जन के सुख, शांति, आनंद का कारण बन सकता है।